हेलो गाइस, welcome और welcome back to my channel कहानी हरिद्वार से। तो आज मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा दुख भरी कहानी सुनाने जा रही हूँ। तो सीधे हम चलते हैं अपनी कहानी की तरफ।
यूनाइटेड स्टेट्स में, यूनाइटेड स्टेट के बीचों बीच एक छोटा सा शांत सा टाउन है, यानी कि कस्बा है, जिसका नाम है मिल स्टेट इलिनॉइस। इस मिल स्टेट नाम की जगह में करीब चार हज़ार लोग रहते हैं और अगर ये एशली रीव्स का केस ना हुआ होता तो शायद किसी को इस कस्बे के बारे में इतनी जानकारी भी ना मिलती। लेकिन इस केस के बाद मिल स्टेट नाम का ये जो कस्बा था ये बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हो गया। सन 2006 में एशली रीव्स नाम की एक लड़की जो कि 17 साल की थी और हाई स्कूल की स्टूडेंट थी, ये अपने पेरेंट्स के साथ और अपनी एक छोटी बहन केसी के साथ मिल स्टेट में रहा करती थी। एशली एक बहुत ही अच्छी स्टूडेंट थी और अभी उसको अपना हाई स्कूल पूरा करने में एक साल से भी ज़्यादा का समय था, लेकिन अभी से वो सोच रही थी कि मैं किस किस कॉलेज में जा सकती हूँ और मुझे कहाँ जाना चाहिए, यानी कि वो अपने फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस थी। इसके अलावा बहुत ज़्यादा खुशमिजाज थी, बहुत आउटगोइंग थी, हमेशा स्माइल करती रहती थी, जिसको देखकर हर कोई उसका फ्रेंड बन जाता था। उसके इसी नेचर के कारण उसके बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स थे, बहुत सारे फ्रेंड्स थे। इसके अलावा उसका एक परमानेंट बॉयफ्रेंड भी था जो कि काफ़ी समय से अब उसका बॉयफ्रेंड था, उसका नाम था जेरेमी और उसके पेरेंट्स भी उसे बहुत पसंद करते थे। जेरेमी भी उसी हाई स्कूल में पढ़ता था जहाँ पर एशली पढ़ती थी। 27 अप्रैल की उस सुबह एशली सोकर उठी। उसके बाद उसने जैसा वो करती थी हमेशा अपने स्कूल के लिए रेडी हुई, नहाना वहाना उसने अपना पूरा किया। उसकी बहन भी उसके साथ साथ तैयार हो रही थी, मतलब एक नॉर्मल डे था। उसके बाद तैयार वगैरह होकर के एशली अपने पेरेंट्स के पास गई, उनसे कहा कि अब मैं जा रही हूँ और अपने स्कूल के बाद मेरा एक जॉब इंटरव्यू है, मैं उसमें जाऊँगी। और वो जो जॉब इंटरव्यू था वो शहर के दूसरी तरफ था, यानी कि वो छोटा सा एक कस्बा था, टाउन था, वो छोटा ही था, लेकिन फिर भी मतलब उसके घर से थोड़ा दूर था। उसने बताया कि मैं जॉब इंटरव्यू के लिए जाऊंगी और उसके बाद इंटरव्यू के बाद मैं सीधा घर ना आकर मैं बास्केटबॉल खेलने जाऊंगी अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ, और बास्केटबॉल खेलने के बाद मैं अपने घर आऊँगी। तो उसके पेरेंट्स को कोई प्रॉब्लम नहीं थी, उन्होंने कहा कि ठीक है। उसके पेरेंट्स ने उसे जॉब इंटरव्यू के लिए गुड लक किया और उससे कहा कि ये तुम पक्का कर लेना कि तुम साढ़े दस बजे से पहले घर आ जाओ, यानी कि रात को साढ़े दस से ज़्यादा तुम्हें लेट ना हो, मैक्सिमम तुम टेन थर्टी तक बाहर रह सकती हो। एशली ने कहा कि ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आप लोगों से मिलती हूँ, और उसके बाद वो घर से निकल गई। इसके बाद जब स्कूल का टाइमिंग ख़त्म हुआ तब वो अपने बॉयफ्रेंड जेरेमी के पास गई। जेरेमी उस समय अपने लॉकर्स के पास खड़ा था। आपको पता ही है कि फॉरेन के जो स्कूल होते हैं उसमें लॉकर दिया होता है हर एक स्टूडेंट को, जिसमें वो अपना सामान रख सकता है। तो जो जेरेमी था वो अपने लॉकर के पास खड़ा था, उससे वहाँ जाकर एशली मिली। तब जेरेमी ने एशली को अपनी एसयूवी की, अपनी गाड़ी की चाबियाँ दी ताकि वो अपने जॉब इंटरव्यू के लिए जा सके और उसके बाद बास्केटबॉल के लिए भी जा सके। तो उसने जेरेमी को thank you किया, उसे हक किया और फिर वहाँ से चल दी।
फिर वहाँ से चलने के बाद वो अपनी बहन केसी से मिली। केसी भी अपने लॉकर पर खड़ी हुई थी। फिर वो और उसकी बहन केसी दोनों के दोनों स्टूडेंट पार्किंग में गए। वहाँ पर उन्होंने जेरेमी की गाड़ी को ढूंढा। जेरेमी की गाड़ी वहीं पर पार्कड थी, तो उन्होंने, जो उनके पास चाबी तो थी ही, वो दोनों बहनें एसयूवी में बैठी और एशली उस गाड़ी को चलाने लगी। पहले एशली अपने घर की तरफ गई, वहाँ पर उसने अपनी बहन केसी को घर पर ड्रॉप किया, उसे गुड बाय किया और उसके बाद उसने अपनी गाड़ी मोड़ी और फेयर व्यू हाइट्स की तरफ जाने लगी। ये फेयर व्यू हाइट्स भी एक छोटा सा टाउन था जो कि वहाँ से करीब 24-25 किलोमीटर की दूरी पर था। वहाँ पर इसका इंटरव्यू होने वाला था। अब कुछ घंटे बीत गए और करीब रात के 10 बज गए। अब जो एशली के पेरेंट्स थे, अब उन्हें लग रहा था कि कर्फ्यू का टाइम भी अब होने वाला है, यानी कि जो उसे समय दिया गया था कि इससे पहले तुम्हें आ जाना है 10:30, अब वो समय भी आने वाला था। और अभी तक उनकी बेटी ने उन्हें एक बार भी कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं की थी, उससे बात नहीं हुई थी। तब उन्होंने अपनी दूसरी बेटी केसी से पूछा कि क्या तुम्हारी एशली से बात हुई है, उसने तुम्हें कुछ बताया है कि वो कब तक आ जाएगी? तो केसी ने कहा कि नहीं, मेरी उससे कोई बात नहीं हुई है, उसने मुझे स्कूल से यहाँ पर ड्रॉप किया था, उसके बाद से मेरा उससे कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं हुआ है। इनके पेरेंट्स ने कहा कि ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसे फ़ोन कर लेते हैं। फिर उन्होंने एशली को फ़ोन किया, लेकिन एशली ने उनका फ़ोन नहीं उठाया। तब उन्होंने उसे कुछ टेक्स्ट मैसेजेस किए, लेकिन एशली ने उन टेक्स्ट मैसेजेस का भी कोई रिप्लाई नहीं किया। तब वो थोड़ा सा चिंतित हो गए, लेकिन उनको लगा कि नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो रास्ते में होगी। फिर उन्होंने फाइनल डिसाइड किया कि हम उसके बॉयफ्रेंड जेरेमी को फ़ोन कर लेते हैं, शायद उसकी एशले से बात हुई होगी और उसको पता होगा कि वो कब तक घर वापस आएगी। लेकिन जेरेमी ने भी एशले के पेरेंट्स को बताया कि मेरी भी उससे कोई बात नहीं हुई है, लास्ट टाइम बस वो मुझसे कार की कीज़ लेकर गई थी और कार की ले जाने के बाद उसने मुझसे कोई भी कांटेक्ट नहीं किया। मैंने उसको कई बार फ़ोन किया, टेक्स्ट मैसेजेस किए, लेकिन उसने किसी का भी रिप्लाई नहीं किया है अभी तक, तो मैं भी थोड़ा सा चिंतित हूँ, थोड़ा सा वरीड हूँ। अब ये सारी बातें सुनकर एशले के जो पेरेंट्स थे वो और ज़्यादा परेशान हो गए। अब उन्होंने उसका फ़ोन तो रख दिया, जेरेमी से कहा कि ठीक है तुम ट्राई करो, और वो भी अब अलग-अलग फ्रेंड्स को, जो एशली के अलग-अलग फ्रेंड्स थे, उन्हें मैसेजेस, फ़ोन वगैरह करने लगे और पूछने लगे कि क्या तुम्हें एशली की कोई खबर है, तुम्हारी क्या उससे कोई बात हुई है, नहीं हुई है। सभी दोस्तों ने वही कहानी बताई कि जब से वो स्कूल से निकली है हमने उसे ना तो देखा है, ना ही हमारी उससे कोई बात हुई है। और जो भी फ्रेंड्स उसे फ़ोन वगैरह कर रहे थे, उसे टेक्स्ट मैसेजेस कर रहे थे, वो उनका कोई भी जवाब नहीं दे रही थी। अब तक एशले के मदर समझ गई थी कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है और कुछ ना कुछ बहुत गलत शायद हो चुका होगा, इसलिए उनकी कुछ ना कुछ मतलब सिक्स सेंस बता रही थी कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है और अब हमको देर नहीं करनी चाहिए। उसके बाद बिना हिचकिचाए उन्होंने तुरंत पुलिस को फ़ोन किया और पुलिस को सारी बात बताई।
अब जो यहाँ की पुलिस थी उसको आदत थी इस तरह के फ़ोन उनके पास आते रहते थे और जो पेरेंट्स थे वो बताते रहते थे कि हमारी जो बेटा है या बेटी है वो कुछ घंटों से घर नहीं लौटे। इसकी उन्हें आदत थी क्योंकि जो टीनेजर बच्चे होते थे वो कई बार अपने घर से भाग जाया करते थे मस्ती वगैरह करने के लिए, कई बार वो एक दो घंटे में वापस आ जाते थे, उनको कोई चोट वोट भी नहीं लगी होती थी, उनके साथ कुछ भी मिस हैपनिंग्स नहीं होती थी। तो उन्होंने पहले तो सोचा कि ये कॉल भी ऐसा ही होगा, लेकिन उन्होंने बाद में बताया पुलिस वालों ने कि जब इस लेडी का फ़ोन आया और उसने अपनी बेटी के बारे में बताया तो उसकी आवाज़ में इतना ज़्यादा डर था, इतनी ज़्यादा घबराहट थी कि पुलिस डिपार्टमेंट ने तुरंत ही इस केस को बहुत ज़्यादा सीरियसली ले लिया और तुरंत ही इन्वेस्टिगेशन में जुट गए। सबसे पहले उन्होंने उस एसयूवी को तलाश करने की कोशिश की जो कि उस दिन एशली चला रही थी। उन्हें लगा कि अगर वो एसयूवी मिल जाएगी तो हम आसानी से एशली को लोकेट कर सकते हैं। सबसे पहले उस कार की तलाश में वो जिस जगह पर गए वो जगह थी लेडरमैन पार्क। ये एक बहुत ही पॉपुलर पब्लिक पार्क था और उसका जो बास्केटबॉल कोर्ट था वो बहुत ही ज़्यादा फेमस था, बहुत अच्छा बना हुआ था। तो एशले ज़्यादातर बास्केटबॉल खेलने इसी पार्क में जाया करती थी और उसने अपने पेरेंट्स को बताया भी था कि मैं बास्केटबॉल खेलने के लिए जाऊंगी, इसलिए पुलिस सबसे पहले वहीं पहुंची। ये जो पार्क था ये फेयरव्यू हाइट्स टाउन जहाँ पर एशली को इंटरव्यू देने जाना था उसके रास्ते में ही था। तो पुलिस को पहले वो पार्क पड़ा, उसके बाद अगर वो इन्वेस्टिगेट करने जाती जहाँ वो इंटरव्यू देने गई थी तो वो बाद में पड़ता। तो पुलिस ने डिसाइड किया कि पहले हम पार्क में ही छानबीन कर लेते हैं। तो पुलिस जैसे ही पार्क में पहुंची तो पार्क में जाते ही बाहरी पार्किंग में उनको जेरेमी की एसयूवी खड़ी हुई पार्क की हुई मिल गई। अब पुलिस ने कार में देखा तो कार में एशले नहीं थी और जब उन्होंने कार के अंदर खोल कर देखा तो उन्हें कोई भी काम की चीज़ वहाँ पर नहीं मिली, सब कुछ यूजुअली था। गाड़ी में एशले के कुछ कपड़े इधर उधर बिखरे हुए पड़े थे, इसके अलावा कुछ भी नहीं था। इसके बाद पुलिस ने डिसाइड किया कि जो वो पार्क था उसकी पूरी तलाशी ली जाए। तो उस पूरी रात और सुबह तक उस पार्क को पूरा कॉम्ब किया जाता रहा, उसकी पूरी तलाशी अच्छे से गहनता से उसकी छानबीन की जाती रही, लेकिन वहाँ पर कुछ भी नहीं मिला, कुछ भी काम की चीज़ भी नहीं मिली। अब उन्हें शक होने लगा था कि हो सकता है कि कोई ना कोई फाउल प्ले इस केस में इन्वॉल्व हो। अब उन्होंने लोगों के इंटरव्यू करने का फैसला किया और सबसे पहले जिस व्यक्ति को उन्होंने अपने पुलिस स्टेशन पर बुलाया वो था एशली का बॉयफ्रेंड जेरेमी। जैसे ही वो इंटरव्यू के लिए आया, बैठा, सबसे पहले तो उसने बहुत ज़्यादा चिंता जताई एशले के लिए कि मैं उसके लिए बहुत ज़्यादा चिंतित हूँ, वो पता नहीं कहाँ हो गया, आप उसे जल्दी ढूंढिए। इसके अलावा उसकी जो एलिबाई थी वो बहुत ज़्यादा सॉलिड थी, यानी कि उसके पास सबूत थे कि जिस समय एशली गायब हुई उस समय वो क्या कर रहा था।
इसके अलावा पुलिस ने जो कुछ भी पूछा उसने बिल्कुल खुली किताब की तरह उनका जवाब दिया। उसके पास छुपाने के लिए कुछ भी नहीं था। पुलिस इस इंटरव्यू से तुरंत ही समझ गई कि ये इसमें शायद इन्वॉल्व नहीं है। उन्होंने इसको जाने दिया। उसके बाद एक एक करके उन्होंने उसके सारे रिश्तेदार, जितने भी दोस्त थे, जितने भी फैमिली मेम्बर्स थे, यहाँ तक कि जो भी जान पहचान के भी लोग थे, उनको एक एक करके बुलाया और सबका इंटरव्यू करना शुरू किया। वो ये तो जानना ही चाहते थे कि क्या इनमें से कोई दोषी है, लेकिन ये भी जानना चाहते थे कि शायद उनमें से कोई कुछ भी काम की बात बताए जिससे कि वो इस केस को सुलझा सकें। पुलिस ये भी देख रही थी कि क्या इनमें से कोई भी व्यक्ति कुछ छुपा तो नहीं रहे। और पुलिस को जल्दी ही पता चल गया कि हाँ, इसके कुछ दोस्त हैं जो कि कुछ छुपा रहे हैं। और ये बात जो कि वो छुपा रहे थे वो ये बात थी कि जो एशली थी वो एक नहीं बल्कि दो लड़कों के साथ डेट कर रही थी, यानी कि वो दो रोमांटिक रिलेशनशिप्स में थी एक साथ। पहली रिलेशनशिप तो उसकी जेरेमी के साथ थी जो कि सबके सामने थी और एक पब्लिक रिलेशनशिप थी, उसके बारे में हर कोई जानता था। लेकिन जो दूसरी रिलेशनशिप थी वो उसने बहुत ज़्यादा छुपा कर रखी थी। केवल कुछ फ्रेंड्स थे जिसे इस बारे में पता था। और जब उसने अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली से बोला था कि मैं बास्केटबॉल खेलने जाऊंगी, तो वो असल में बास्केटबॉल खेलने नहीं जाने वाली थी, वो अपने उसी दूसरे पार्टनर से मिलने वाली थी उस पार्क में, जिसके बारे में उसने किसी को भी नहीं बताया था। अब पुलिस ने उस दूसरे व्यक्ति का नाम एशली के फ्रेंड से पूछा कि उसका नाम क्या था, तो उन दोस्तों ने बताया कि उस लड़के का नाम है सैम शेल्टन। पुलिस ने जल्दी ही उसको ट्रैक डाउन कर लिया। वो एक बेसबॉल प्रैक्टिस में गया हुआ था, लेकिन कोई बात नहीं, पुलिस ने कहा हम उसे वहीं से पकड़ते हैं। वो वहाँ पर पहुँचे। उस समय सैम वहाँ के कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहा था, लेकिन उन्होंने सैम को वहाँ पर पकड़ा और फिर उसको पुलिस स्टेशन लेकर आए इंटरव्यू के लिए। फिर पुलिस वालों ने सैम को इंटेरोगेशन रूम में बिठाया और उस समय भी सैम ने अपनी बेसबॉल यूनिफॉर्म पहनी हुई थी। फिर उन्होंने सैम से पूछा कि तुम अपनी रिलेशनशिप के बारे में बताओ कि एशली के साथ तुम्हारा क्या चक्कर था। लेकिन सैम ने तुरंत ही डिनाई कर दिया। उसने कहा कि मुझे कुछ नहीं पता आप किस बारे में बात कर रहे हैं, मेरा एशले के साथ कोई भी अफेयर, कोई भी रिलेशनशिप नहीं था और मुझे ये भी कोई आइडिया नहीं है कि आप मुझे यहाँ लेकर क्यों आए हैं। पहले पहले तो सैम हर एक सवाल का ठीक से जवाब देता रहा, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे घंटे बीतते जा रहे थे उसके जो जवाब थे वो इनकंसिस्टेंट होते गए। पुलिस समझ गई कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है। उन्होंने सैम पर प्रेशर बनाना शुरू किया और धीरे धीरे बारह घंटे बीत गए। बारह घंटे तक लगातार वो उससे क्वेश्चनिंग करते रहे। उस पर और भी ज़्यादा दबाव बनाने के लिए पुलिस सैम की माँ और उसकी दादी को भी वहाँ पर लेकर आ गए और कहने लगे कि उन्हें कैसा लगेगा कि अगर उन्हें पता चले कि तुम झूठ बोल रहे हो, तुमने कोई ना कोई अपराध किया है तो तुम्हारे घर वालों को कैसा लगेगा। इस तरह की बातें वो उससे करने लगे और ये सारी बातें सुनकर अब सैम पूरी तरह से टूट गया। पुलिस अब तक ये तो समझ गई थी कि अगर एशली के साथ कुछ गड़बड़ हुआ है तो उसके साथ तो गड़बड़ हो चुका होगा, उसको हम रिवर्ट नहीं कर सकते। लेकिन उनको ये उम्मीद नहीं थी कि जो सैम का कन्फेशन होगा वो इतना ज़्यादा ब्रूटल होगा, इतना ज़्यादा क्रूअल होगा। उसके बाद सैम ने सब कुछ बताया कि उसने एशली के साथ क्या किया है और अब जो भी मैं आपको आगे बातें बताने जा रही हूँ वो सारी की सारी उसकी कन्फेशन पर ही बेस्ड हैं।
तीस घंटे पहले, यानी कि सैम के इंटरव्यू से करीब तीस घंटे पहले, जो एशली थी उसने अपना इंटरव्यू दे दिया था। वो फेयरव्यू हाइट्स में गई थी अपना इंटरव्यू देने, जैसा कि मैंने आपको बताया, और अपना इंटरव्यू अच्छे से देने के बाद वो वापस आ गई थी। वहाँ से लौटने के बाद ये रास्ते में लैडमैन पार्क गई, जहाँ पर इसको सैम से मिलना था। वो वहाँ पर मिले, उनकी बातचीत हुई। उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया कि हम सैम की कार में चलते हैं। उसकी कार में जाने के बाद ये लोग इंटीमेट हो गए और इनके बीच में संबंध भी वहाँ पर स्थापित हो गए। इसके बाद अब जो सैम था वो ड्राइविंग सीट पर आ गया और जो एशले थी वो आगे वाली पैसेंजर सीट में, यानी कि उसके बगल में बैठी हुई थी। उसके बाद पता नहीं उनके बीच में ऐसी क्या बात हुई, कुछ ना कुछ हुआ जिसके कारण उनके बीच में बहुत ज़्यादा लड़ाई अब होने लगी, उनके बीच में बहस होने लगी। उसके बाद एक पॉइंट पर जो सैम था उसने एशले से कहा कि तुम मेरी कार से बाहर निकल जाओ और तुरंत यहाँ से जाओ। लेकिन एशले ने मना कर दिया। उसने कहा कि नहीं, मुझे तुमसे बात करनी है, मुझे इस बारे में पूरी बात सुलझानी है और मुझे पहले बहस का मुद्दा यहाँ पर ख़त्म करना है, मुझे ये अपने मन में ग्रजेस लेकर यहाँ से नहीं जाना, हम पहले इस बारे में बात करेंगे। लेकिन इस समय सैम इतना ज़्यादा नाखुश था, इतना ज़्यादा गुस्सा था, इतना ज़्यादा उसे गुस्सा चढ़ा हुआ था कि अब उसने एशले की तरफ जंप किया और जो एशली का गला था वो अपनी बाहों में दबा लिया, जकड़ लिया बहुत बुरी तरह से। उसने पुलिस को बताया कि ऐसा करने के पीछे उसका मकसद था कि मैं उसे ऐसे जकड़ूंगा और उसके बाद उसे कार से बाहर फेंक दूंगा या निकाल दूंगा, धक्का दे दूंगा इस तरह से करके। लेकिन ऐसा करने के दौरान उसने इतनी बुरी तरह से एशले का गला जकड़ लिया था कि अचानक ही उसको एक पॉपिंग साउंड सुनाई दी जो कि एशले के गले से आई थी। ये आवाज़ एशली के गले के टूटने की आवाज़ थी। ये आवाज़ सुनकर सैम बहुत ज़्यादा घबरा गया और उसने तुरंत ही जो अपना चोक होल्ड था वो छोड़ दिया और उसके छोड़ते ही जो एशली थी वो पूरी तरह से, ऐसे कहते हैं कि बेजान सी, आगे की तरफ गिर गई और जो आगे का डैशबोर्ड होता है उससे उसका सिर टकरा गया। अब सैम आश्चर्य में पड़कर एशली की तरफ देख रहा था, उसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूं। अब सैम आसपास देखने लगा कि आसपास कोई गाड़ी तो नहीं है, कोई व्यक्ति तो नहीं है जो इनकी तरफ देख रहा है और जिसने ये सब होते हुए देख लिया है। जब उसने देखा कि आसपास कोई भी नहीं है तो अब उसने आगे की तरफ झुककर जो एशले थी उसके शरीर को पकड़कर, पीछे से पकड़कर ऊपर की तरफ लिफ्ट किया और पीछे टिका दिया। वो देखना चाहता था कि क्या वो अभी भी जिंदा है या मर गई। और अच्छी बात तो ये है कि एशले उस समय जिंदा थी और उसको बचाया जा सकता था, लेकिन उस समय सैम ने ये डिसाइड कर लिया उसी समय उसी वक्त कि अब मैं इसको पूरी तरह से ही मार डालूंगा। और ऐसा उसने क्यों डिसाइड किया इसका कोई भी जानकारी नहीं है, क्योंकि एक्सीडेंटली उससे एक एक्सीडेंट हो गया था। वो चाहता तो अपनी गलती कबूल कर लेता, हो सकता है उसको थोड़ी बहुत सज़ा भी होती, लेकिन उसने डिसाइड कर लिया कि अब मैं इसको पूरी तरह ही मार दूंगा। फिर उसने आगे झुककर एशले का जो गला था वो अपने हाथों से पकड़ लिया और उसको बुरी तरह से दबाना शुरू कर दिया। लेकिन कुछ मिनट बीत गए और वो गले को दबाता जा रहा था, लेकिन एशली मर ही नहीं रही थी।
उसके बाद सैम को और ज़्यादा गुस्सा आ गया, उसने अपनी बेल्ट निकाली और वो बेल्ट उसने एशले के गले के चारों ओर लपेटी, उसको उसने जो उसका बकल होता है उसमें डाला और उसका फंदा सा बनाकर अब वो बुरी तरह से उस बेल्ट को खींचने लगा। लेकिन जब वो ऐसा कर रहा था तो उसने कहा कि मुझसे एशले के चेहरे की तरफ नहीं देखा जा रहा था। जो एशले थी वो इसको बहुत बुरी तरह से घूर रही थी, उसकी जो जीभ थी वो बाहर आ रही थी, उसके मुंह से लार गिर रही थी और उसका जो चेहरा था वो बहुत बुरी तरह से ग्रे पड़ता जा रहा था। जब सैम से ये सब नहीं देखा गया तो उसने उस बेल्ट को छोड़ दिया, जबकि अभी वो जिंदा ही थी और लेकिन बहुत ज़्यादा निढाल हो गई थी। अब उसने एशले को मारने से पहले उसकी जो पूरा फेस था उसको कार की विंडो की तरफ घुमा दिया ताकि वो उसका चेहरा ना देख पाए। उसके बाद उसने दोबारा एशले के गले में वो बेल्ट का फंदा डाला और उसको बुरी तरह से फिर से खींचने लगा। और अब उसने एक काम और किया, अब उसने अपना पैर जो एशले की बैक थी, जो पीठ थी, उस पर अड़ा दिया और पीछे की तरफ धक्का मारने लगा। मतलब वो उसकी जो पीठ थी, एशले की पीठ, उसे लेवरेज की तरह यूज़ कर रहा था ताकि और ज़्यादा प्रेशर पड़े। उसने कई मिनट तक इतनी बुरी तरह से ताकत लगाई कि फाइनली जो बेल्ट थी वो टूट गई। जब बेल्ट टूट गई तो सैम ने झुककर चेक किया कि एशले अब मर गई है या नहीं मर गई है, और उसने पाया कि अब वो मर चुकी थी। अब उसने एशले को पैसेंजर सीट के नीचे जो फ्लोर होता है उस पर धक्का दे दिया ताकि उसे कोई देख ना सके, वहाँ पर डाल दिया। उसके बाद करीब पाँच किलोमीटर दूर एक दूसरा पार्क था जिसका नाम था सिटीजन्स पार्क, वहाँ वो गाड़ी चलाकर पहुँचा। वो जो पार्क है उसमें बहुत ज़्यादा घना जंगल जैसा एरिया है, तो वो समझ गया था कि ये सही जगह है बॉडी डंप करने के लिए। पहले उसने इधर उधर देखा कि उसे कोई देख तो नहीं रहा है। उसके बाद एशले की बॉडी को घसीटता हुआ वो जंगलों के अंदर ले गया और घने जंगल के अंदर जाकर उसने उस बॉडी को वहीं पर छोड़ दिया। बाद में पता चला कि ये जो सैम नाम का व्यक्ति था, इस पर सिर्फ एशली ही फिदा नहीं थी, बल्कि वहाँ की बहुत सारी लड़कियाँ उस पर फिदा थीं। बहुत सारी लड़कियों को उसने फंसा कर रखा हुआ था और लड़कियाँ उसको काफ़ी अट्रैक्टिव पाती थीं कि वो काफ़ी क्यूट है। उसकी जो आंखें थीं वो डार्क ब्लू थीं और उसकी आंखों से भी वो लड़कियों को अट्रैक्ट करता था। बाद में पता चला कि जो सैम था ये कोई स्टूडेंट नहीं था, बल्कि ये सत्ताईस साल का था और ये मिल स्टैट में यानी कि उन्हीं के कस्बे में एक मिडिल स्कूल टीचर था। इसके अलावा वो हाई स्कूल का बेसबॉल कोच भी था। वो एशले का कोई टीचर नहीं था, डायरेक्टली उसको कभी उसने टीच ऐसे नहीं किया था, लेकिन जब एशले छोटी थी, जब मिडिल स्कूल में पढ़ती थी, तब उसने उसको एक्सप्लॉयटेशन से किस तरह से बचना है, यानी कि शोषण का शिकार होने से कैसे बचना चाहिए, इसके लिए उसे थोड़ा सा ग्रूम किया था। 2006 में जबकि ये घटना हुई उस समय एशले सिर्फ 17 साल की थी और उसने यानी कि सैम ने एशले को मैनिपुलेट कर लिया था यूज़ करने के लिए। वो उसको यूज़ कर रहा था और एशले को समझ में नहीं आ रहा था कि वो यूज़ हो रही है। एक स्कूल टीचर होने के अलावा जो सैम था वो एक प्रोफेशनल रेसलर भी था।
वो कई बार लोकल फाइट्स में लड़ने के लिए जाता था, वहाँ पर उसने अपना निकनेम द टीचर रखा हुआ था। क्योंकि सैम एक रेसलर था, इसलिए जब उसने चोक होल्ड में लिया था एशले को, तो उसका जो चोक होल्ड था वो बहुत ज़्यादा हार्ड था, एकदम प्रोफेशनल वाला था, इसलिए एशले के पास तो कोई चांस ही नहीं था कि वो उस चोक होल्ड से बच पाती। उसके बाद सैम ने पुलिस से कहा कि ठीक है, मैं आपको उस लोकेशन पर ले चलता हूँ जहाँ पर मैंने एशले की बॉडी को फेंका था और मैं आपको वो बरामद करवा दूंगा। तो अब पुलिस सैम को उस जगह पर लेकर जाने लगी जहाँ पर उसने एशले की बॉडी को फेंका हुआ था। पहले तो वो पुलिस को इधर उधर भटकाता रहा कि मुझे याद ही नहीं है, हो सकता है उसे सच में याद ना हो। कई घंटों से बारिश भी हो रही थी तो पुलिस को ऐसा लग रहा था कि हो सकता है कि ये भूल गया हो, लेकिन फाइनली आधे घंटे के बाद ये लोग एशले की बॉडी तक पहुँचे। जो एशले की बॉडी थी वो एक अजीब से एंगल में पड़ी हुई थी, उसका जो गला था वो पूरा टेढ़ा था क्योंकि उसने उसके गले को टेढ़ा मेढ़ा कर ही दिया था। इसके अलावा जो एशले थी उसके ऊपर पूरे कीड़े मकोड़े चल रहे थे। अब ये सब लोग खड़े होकर देख ही रहे थे, तभी अचानक से इन लोगों ने देखा कि जो एशले की छाती है उसमें कुछ हलचल हुई है, यानी कि ऐसा लग रहा था कि उसकी सांसें चलने लगी हैं। अब ये जानकर सबको बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ कि उसको यहाँ पर मरने के बाद एक मुर्दा समझकर फेंक दिया गया। इसके अलावा वो जंगल में इतने समय तक पड़ी रही, उसकी गर्दन टूटी हुई थी। वो करीब तीस घंटे से बारिश में और बहुत भयंकर ठंड में पड़ी हुई थी। एक तो वहाँ पे बहुत ठंड थी, ऊपर से बारिश भी हो रही थी। इसके अलावा उसने सिर्फ टी शर्ट और एक पैंट पहनी हुई थी, कोई प्रॉपर कपड़े नहीं पहने हुए थे उसने ठंड से लड़ने के लिए। लेकिन जिसे कहते हैं ना कि जाको राखे साइयाँ मार सके ना कोई, वैसे ही उसके साथ कुछ हुआ, उसको जीना था और इसलिए वो अभी भी जिंदा थी। पुलिस ने तुरंत ही पैरामेडिक्स को खबर की और वो तुरंत वहाँ पर पहुँचे। उसे तुरंत ही हॉस्पिटल ले जाया गया, जहाँ पर उसको मेडिकली इंड्यूस्ड कोमा में रखा गया, यानी कि जो कोमा में जानबूझकर रखा जाता है, जो कि डॉक्टर अगर ज़रूरी समझते हैं इसे कोमा में रखा जाए तो उसे मेडिकली इंड्यूस्ड कोमा कहा जाता है। डॉक्टर्स ने उसके घर वालों को बताया कि वे बच तो गई है, ये बहुत बड़ा चमत्कार है, लेकिन इसकी इंजरीज इतनी ज़्यादा हैं, इतनी ज़्यादा सीरियस हैं कि हमें नहीं लगता कि वो कभी भी कोमा से बाहर निकल पाएगी। लेकिन कोमा में रखना भी उसे ज़रूरी था, इसलिए हमने उसे रखा गया है ड्रग इंड्यूस्ड कोमा में। लेकिन आप ये उम्मीद मत रखिए कि कभी भी वो उबर पाएगी और कभी भी ठीक हो पाएगी। लेकिन चमत्कारिक रूप से वो उठी, उसने उस कोमा से बाहर आने की अपनी पूरी एबिलिटी दिखाई, लेकिन उसको दोबारा से सब कुछ सीखना पड़ा, कैसे चलना है, कैसे बोलना है और कैसे खाना है। लेकिन फाइनली उसने सब कुछ सीखा और अब वो बत्तीस साल की है, हैप्पीली मैरिड है और अब उसके दो बच्चे भी हैं। अब वो बिल्कुल एक नॉर्मल और हैप्पी लाइफ जी रही है। अब वो सारी की सारी इंजरीज जो उसके ऊपर की गई थी उनका कोई भी इम्पैक्ट उसके ऊपर नहीं है। और अगर हम सैम शेल्टन की बात करें तो उसको बीस साल की सज़ा सुनाई गई, बीस साल तक वो जेल में रहेगा।
वो अभी भी प्रिजन में ही है, लेकिन अब 2024 में उसको पैरोल मिलने की उम्मीद है। तो इस तरह से इस कहानी की हैप्पी एंडिंग हुई और जब किसी क्राइम स्टोरी की हैप्पी एंडिंग होती है तो मुझे बहुत खुशी होती है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को भी हैप्पी एंडिंग अच्छी लगी होगी। तो आप लोग मुझे बताइएगा कि मेरी आज की स्टोरी आप लोगों को कैसे लगी। Thank you so much for listening to my stories. Thank you so.